तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 14 में हमसे क्या पूछा गया है। Differentiate between metals and non metals on the basis of their chemical properties. तो हमें यहाँ पे मेटल्स नॉन मेटल्स के डिफरेंस बताने हैं केमिकल प्रॉपर्टीज के बेसिस पर। तो पहले हम यहाँ पे बात कर लेते हैं मेटल्स की। तो मेटल्स ज़्यादातर यहाँ पे कौन से ऑक्साइड्स बनाते हैं? बेसिक ऑक्साइड्स बनाते हैं। इसका मतलब यहाँ पे metal है, जैसे कि हमने यहाँ पे metal रखा है, सोडियम ले रखा है। अगर ये यहाँ पे ऑक्सीजन से रिएक्ट करेंगे तो ये हमारे यहाँ पे क्या बनाएंगे? सोडियम ऑक्साइड बनाएंगे। क्या बनाएंगे यहाँ पे? सोडियम ऑक्साइड बनाएंगे, जिसका यहाँ पे जो नेचर होता है वो यहाँ पे क्या होता है? बेसिक इन नेचर होता है। इसका मतलब यहाँ पे क्या बना रहे हैं वो? बेसिक ऑक्साइड बना रहे हैं। जबकि यहाँ पे non-metal कौन से ऑक्साइड बनाते हैं? एसिडिक ऑक्साइड बनाते हैं। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे सल्फर को ऑक्सीजन से रिएक्ट करूंगा तो यहाँ पे क्या बनेगा हमारा? सल्फर डाइऑक्साइड बनेगा, जो कि यहाँ पे क्या होते हैं? एसिडिक ऑक्साइड होते हैं। कैसे पता चलता है ये हमारे एसिडिक ऑक्साइड है? हम क्या करेंगे यहाँ पे इसको वाटर से रिएक्ट करके इसको यहाँ पे लिटमस पेपर टेस्ट करेंगे। अगर वो यहाँ पे ब्लू लिटमस पेपर रेड में चेंज हो जाएगा तो वो हमारे यहाँ पे एसिडिक ऑक्साइड है। अगर यहाँ पे रेड ब्लू में चेंज हो जाएगा तो वो हमारे यहाँ पे क्या होगा? बेसिक ऑक्साइड होगा। तो non-metal जनरली यहाँ पे एसिडिक ऑक्साइड और न्यूट्रल ऑक्साइड बनाते हैं। न्यूट्रल ऑक्साइड मतलब यहाँ पे कोई भी चेंज नहीं होगा लिटमस पेपर पर। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं सेकंड पॉइंट की, metals displace hydrogen from water. तो यहाँ पे जो metal होते हैं वो यहाँ पे क्या करते हैं? पानी में से उनके हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर देते हैं। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे लेता हूँ कि यहाँ पे मैंने सोडियम ले रखा है और मैं इसको यहाँ पे वाटर से रिएक्ट करवाऊंगा H2O से, तो यहाँ पे हमारा क्या होगा? सोडियम हाइड्रोक्साइड बनेगा और जो हाइड्रोजन गैस है वो यहाँ पे क्या होगी? हमारी अलग हो जाएगी। तो ये metal तो कर पाता है, जबकि non-metal यहाँ पे पानी से रिएक्ट नहीं करता। And hence do not displace hydrogen from water, जिसकी वजह से वो यहाँ पे हाइड्रोजन को डिस्प्लेस नहीं कर पाता। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं थर्ड पॉइंट की, metals displace hydrogen from dilute acid. जो यहाँ पे मेटल्स होते हैं वो यहाँ पे हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर लेते हैं उनके डाइल्यूट एसिड में से। जैसे कि मैं यहाँ पे ले लेता हूँ सोडियम का Na और डाइल्यूट एसिड में ले लेता हूँ मैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड, तो यहाँ पे हमारा सॉल्ट सॉल्यूशन बन जाएगा NaCl प्लस यहाँ पे हाइड्रोजन गैस क्या होगी? अलग हो जाएगी। तो यहाँ पे क्या होगा? इसने हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर दिया, तो यहाँ पे जो हमारा सोडियम था इसने यहाँ पे क्या करा? हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर दिया और यहाँ पे क्या बना दिया? सोडियम क्लोराइड बना दिया। जबकि नॉन मेटल्स यहाँ पे डाइल्यूट एसिड से रिएक्ट नहीं करते। किससे रिएक्ट नहीं करते? डाइल्यूट एसिड से रिएक्ट नहीं करते, जिसकी वजह से यहाँ पे हाइड्रोजन को डिस्प्लेस नहीं कर पाएंगे। तो जो हमारे यहाँ पे नॉन मेटल्स होते हैं वो यहाँ पे कंसंट्रेटेड से रिएक्ट कर लेते हैं, बट वो वहाँ पे हाइड्रोजन गैस फिर भी नहीं बना पाते हैं। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ फोर्थ पॉइंट की, मेटल्स फॉर्म आयनिक क्लोराइड्स। जो यहाँ पे मेटल्स होते हैं वो यहाँ पे क्या बनाते हैं? आयनिक क्लोराइड्स बनाते हैं क्लोरीन से रिएक्शन करने के बाद। और जो यहाँ पे आयनिक क्लोराइड्स होते हैं वो यहाँ पे क्या होते हैं? इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं, मतलब वो उसमें इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट हो पाती है। और ये यहाँ पे क्या होते हैं? नॉन वोलेटाइल होते हैं। क्या होते हैं? Non volatile.
जो कि यहाँ पे ज़्यादातर वो स्टेबल रहते हैं। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे फोर्थ पॉइंट के एग्जांपल की बात करूँ तो हम यहाँ पे क्या ले सकते हैं, हम यहाँ पे सोडियम को किससे रिएक्ट कर सकते हैं, क्लोराइड से। मतलब यहाँ पे क्लोरीन था तो हम यहाँ पे सोडियम को क्लोराइड से रिएक्ट करेंगे तो यहाँ पे हमारा क्या बनेगा, सोडियम क्लोराइड बनेगा। क्या बनेगा हमारा, सोडियम क्लोराइड। इसको यहाँ पे बैलेंस कर लेते हैं तो हम यहाँ पे टू एन ए और यहाँ पे जो क्लोराइड लेंगे सी एल टू लेंगे तो यहाँ पे हमारा क्या बन जाएगा, टू एन ए सी एल बन जाएगा, जो कि यहाँ पे क्या होगा हमारा आयनिक क्लोराइड होगा। ये हमारा यहाँ पे क्या होगा, आयनिक क्लोराइड होगा। और ये यहाँ पे हमारा नॉन वॉलेटाइल भी रहता है। ये हमारा यहाँ पे क्या रहता है, नॉन वॉलेटाइल। इसका मतलब जो इसकी स्टेबिलिटी है वो यहाँ पे काफ़ी अच्छी रहती है। क्या रहती है, जो इसकी स्टेबिलिटी है वो यहाँ पे काफ़ी अच्छी रहती है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं नॉन मेटल्स में। Non metals form covalent chlorides with chlorine which are non electrolytes but volatile. एक तो यहाँ पे जो बनाता है नॉन मेटल्स वो यहाँ पे क्या बनाता है, कोवेलेंट क्लोराइड्स बनाता है क्लोरीन के साथ, और ये यहाँ पे क्या करते हैं, नॉन इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं। इसका मतलब यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं होती और ये यहाँ पे वॉलेटाइल भी रहते हैं। अगर मैं इसके एग्जाम्पल की बात करूँ तो देख लेते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे हाइड्रोजन ले लेता हूँ और यहाँ पे मैं क्लोरीन ले लेता हूँ सी एल टू या क्लोराइड कह सकते हैं। तो ये हमारे यहाँ पे क्या बना देंगे, हाइड्रोक्लोरिक एसिड बना देंगे। क्या बना देंगे, hydrochloric acid two H C L, जो कि यहाँ पे क्या होगा हमारा कोवेलेंट क्लोराइड होगा। क्या होगा ये हमारा कोवेलेंट क्लोराइड होगा। तो ये हमारे यहाँ पे क्या रहता है, वोलेटाइल रहता है, मतलब ये हमारा अनस्टेबल रहता है। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं फिफ्थ पॉइंट की। Metals usually do not combine with hydrogen, only a few reactive metals combine with hydrogen to form ionic metal hydrides. तो यहाँ पे कुछ ही मेटल्स होते हैं जो यहाँ पे हाइड्रोजन से क्या करते हैं, रिएक्ट कर पाते हैं और वहाँ पे क्या बना पाते हैं, आयनिक metal हाइड्राइड्स बना पाते हैं। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे एग्जाम्पल की बात करना चाहूँ तो यहाँ पे हमारा होगा क्या, जैसे कि हमारे यहाँ पे सोडियम है, अगर वो यहाँ पे हाइड्रोजन से रिएक्ट करेगा तो यहाँ पे क्या बनाएगा, सोडियम हाइड्राइड बनाएगा। क्या बनाएगा यहाँ पे, सोडियम हाइड्राइड बनाएगा। तो यहाँ पे टू एन ए और टू एन ए एच बना देगा। ये यहाँ पे क्या बनाएगा, टू एन ए एच बनाएगा, जो कि यहाँ पे क्या होगा, सोडियम हाइड्राइड होगा। जैसे कि हमने यहाँ पे पढ़ा था ना, आयनिक metal हाइड्राइड्स बनाएगा। तो ये हमारा यहाँ पे क्या बना रहा है, सोडियम हाइड्राइड बना रहा है। क्या बना रहा है, सोडियम हाइड्राइड बना रहा है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं फिफ्थ पॉइंट नॉन मेटल्स की। Non metals react with hydrogen to form stable covalent hydrides. तो ये हमारे यहाँ पे क्या बनाएगा, स्टेबल कोवेलेंट हाइड्राइड्स बनाएगा। तो अगर मैं यहाँ पे इसके एग्जांपल की बात करूँ तो यहाँ पे हम हाइड्रोजन को अगर यहाँ पे सल्फर से रिएक्ट करवाएंगे तो यहाँ पे ये क्या बनाएगा, हाइड्रोजन सल्फाइड बनाएगा। क्या बनाएगा हमारे यहाँ पे, हाइड्रोजन सल्फाइड, जो कि यहाँ पे क्या होगा हमारा कोवेलेंट हाइड्राइड्स होगा। ये हमारा यहाँ पे क्या बना रहा है, हाइड्रोजन सल्फाइड बना रहा है। ठीक है, होप आपको यहाँ पे सारे डिफरेंस समझ में आ गए होंगे। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।